नमस्कार, मैं doctor Chandan Bansal, managing director, Jaiprakash hospital and research centre, आप सबका इस वीडियो में स्वागत करता हूं। आज हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट को डिस्कस करेंगे, जो है CT Scan के बारे में, सीटी सीवियरिटी स्कोर के बारे में, जिसको लोग, जिसको लेके लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं और लोग इसके बारे में जानना और समझना चाहते हैं। यहाँ पे आने से पहले मैं थोड़ा सा बैक जाना चाहता हूँ कि हम कोविड का डायग्नोसिस कैसे करते हैं। कोविड का डायग्नोसिस करने के लिए हमारे पास में तीन मेथड है। पहला मेथड है एंटीजन टेस्टिंग, जिसको हम आरएटी बोलते हैं, रैपिड एंटीजन टेस्ट। दूसरा मेथड है आरटीपीसीआर टेस्टिंग। तीसरा मेथड है CT Scan. सबसे पहले और सबसे पॉपुलर जो था वो था हमारा आरटीपीसीआर टेक्नोलॉजी। आरटीपीसीआर टेक्नोलॉजी में क्या है कि हम जो भी वायरस है उसका जीन्स को स्टडी करते हैं और उसके जीन्स के माध्यम से पहचानने का कोशिश करते हैं कि कोरोना वायरस है या नहीं है। जब फर्स्ट वेव आया पिछले साल, तो ये टेक्नोलॉजी बहुत ही कारगर सिद्ध हुआ क्योंकि इसका एक्यूरेसी हाई है। बट क्या होता है कि कई कारणों से सैम्पलिंग टेक्नोलॉजी से लेके ट्रांसपोर्टेशन, कोल्ड चेन और लैब का प्रोसेसिंग, कई तरह की चीज़ों से इसका जो फाइनल आउटकम होता है ये उतना अच्छा नहीं होता। यानी कि जब हम फर्स्ट टाइम फर्स्ट वेव में आरटीपीसीआर टेक्नोलॉजी को यूज़ करते थे तो एक्चुअल केसेस में से लगभग 60 से 70% केसेस को हम आरटीपीसीआर टेक्नोलॉजी से डिटेक्ट कर पाते थे। सेकेंड वेव में क्योंकि वायरस में म्यूटेशन हुआ, उसके जीन्स में चेंजेस हुए, तो ये जो एक्यूरेसी लेवल है ये घटकर कहीं औसत में 50% के आसपास आ गई। इस कारण से 50% केसेस हम आरटीपीसीआर टेक्नोलॉजी से डिटेक्ट नहीं कर पाते। दूसरा दिक्कत आरटीपीसीआर टेक्नोलॉजी में ये होता है कि आरटीपीसीआर हर जगह उपलब्ध नहीं है। इसके लिए बहुत ही स्पेशलाइज्ड मशीन चाहिए, बहुत ही स्पेशलाइज्ड सेंटर्स चाहिए, इक्विपमेंट बहुत कॉस्टली होते हैं और उसका अपना एक लाइसेंसिंग विधि है, रिपोर्टिंग विधि है, जिसमें समय लगता है। तो इस कारण से कई बार आरटीपीसीआर का रिपोर्ट आने में तीन दिन, चार दिन, कभी-कभी पाँच दिन या उससे भी अधिक लग जाते हैं। और इस परिस्थिति में पेशेंट का जो पॉजिटिविटी है, हमको कई बार इतने लेट में पता चलता है कि उसकी कंडीशन सीवियर हो जाती है।
इसलिए आरटीपीसीआर टेक्नोलॉजी बहुत अच्छा होने के कारण से भी उसमें कुछ लिमिटेशंस है। सेकंड टेक्नोलॉजी है रैट, यानी कि रैपिड एंटीजन टेस्टिंग, जो कि हम किट के माध्यम से करते हैं। लेकिन इस पद्धति का सबसे बड़ा प्रॉब्लम यह है कि इसका एक्यूरेसी लेवल बहुत लो होता है। जब हम फर्स्ट टाइम फर्स्ट वेव में इसको यूज़ करते थे तो केवल 30 से 40 परसेंट केसेस में ही ये पॉजिटिव होता था और सेकेंड वेव में भी ये नंबर में बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं आया और मिला जुला के रैपिड एंटीजन टेस्टिंग में एक्यूरेसी का समस्या आता है। इसमें फॉल्स पॉजिटिव, फॉल्स नेगेटिव का भी समस्या आता है। हालांकि इसमें एक एडवांटेज ये है कि ये काफ़ी आसान है और इसका रिजल्ट हमको जल्दी मिल जाता है, लेकिन ये रिलायबल नहीं है और इसके भरोसे पे हम ट्रीटमेंट नहीं कर सकते। तो ये जो पहले के दो टेस्टिंग है, आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन, इन दोनों टेस्टिंग के मदद से हम ये जान सकते हैं कि पेशेंट कोरोना पॉजिटिव है या नहीं है। आरटीपीसीआर में हम वायरल लोड का भी पता कर लेते हैं, लेकिन ये केवल उस समय का वायरल लोड बताता है जिस समय हमने टेस्टिंग किया, और वो उसका प्रोग्नोसिस के बारे में कुछ भी नहीं बताता, और ना ही इसकी मदद से हम ये पता कर पाते हैं कि डिजीज़ का प्रोग्रेशन कैसा होगा। और प्लस जो रिपोर्टिंग में डिले होता है वो इसका प्रॉब्लम है। अब हम आते हैं CT Scan की तरफ में। CT Scan चेस्ट में चेस्ट का, लंग्स का लाइव पिक्चर दिखाता है, यानी कि डॉक्टर CT Scan की मदद से स्लाइस बाय स्लाइस, परत बाय परत हम लंग्स को देख सकते हैं। जब हम परत बाय परत देखते हैं तो हमको सही से पता चलता है कि लंग्स के किस भाग में कोरोना का अफेक्शन है, कितना सीवियर है, नेचर ऑफ लीजन क्या है, उसका फैलाव क्या है। और जब हम प्रोग्रेसिव CT Scan करते हैं कुछ समय के अंतराल में, तो फिर हम कंपेयर भी कर सकते हैं कि पहले का स्थिति क्या था और अभी का स्थिति क्या है, यानी कि बीमारी बढ़ा है कि घटा है, नेचर ऑफ लीजन्स क्या है, वगैरह वगैरह। CT Scan का फिल्म तो हमको इमीडिएटली मिल जाता है और रिपोर्टिंग भी दो चार घंटे के अंदर में हो जाता है। तो CT Scan बहुत ही एक्यूरेट वे में हमको बताता है और CT Scan डे थ्री के बाद में कभी भी लीजन्स को पिक भी कर सकता है, इसलिए CT Scan काफ़ी सुपीरियर हो जाता है। और CT Scan का डायग्नोस्टिक एक्यूरेसी जो है ये 90 प्रतिशत से भी अधिक है, खास करके तब जब ये अच्छी मशीन के द्वारा किया गया हो और अच्छे रेडियोलॉजिस्ट ने इसको रिपोर्ट किया। अब CT Scan के संबंध में दो प्रश्न हैं, दो क्वेश्चन हैं जो लोगों के दिमाग में रहते हैं। पहला है रेडिएशन को लेके और दूसरा है कि सीटी सीवियरिटी स्कोर क्या है और इसको हम कैसे समझें। मैं कोशिश करूंगा इस वीडियो के माध्यम से कि ये दोनों क्वेश्चन को आप अच्छे से समझ पाएँ और इसका क्या इम्प्लीकेशंस होता है साधारण भाषा में उसको आप समझ पाएँ। सबसे पहले हम बात करते हैं रेडिएशंस की। तो CT Scan समेत कई ऐसे डायग्नोस्टिक मोडालिटीज़ हैं जिसमें रेडिएशन होता है, जैसे कि एक्सरे है, CT Scan है, हम मैमोग्राफी करते हैं, हम कैंसर के लिए कई सारे टेस्ट करते हैं उसमें भी रेडिएशंस होते हैं, हम डेंटल एक्सरे करते हैं, सीबीसीटी करते हैं। ये सभी मोडालिटीज़ में रेडिएशन होता है और ये बात आज की नहीं है, ये मेडिकल फील्ड में जब से ये चीज़ें आई हैं 40-50 साल से, ये उस समय से ये सभी डॉक्टर इसके बारे में जानते हैं। क्या ये रेडिएशन बहुत खतरनाक होते हैं? आंसर है कि देखिए, कोई भी रेडिएशन ज़रूर खतरनाक होता है और लॉन्ग टर्म में हम जितना रेडिएशन से बचें उतना अच्छा होता है। लेकिन अगर हम रिस्क और बेनिफिट देखते हैं तो कोरोना से सही इलाज न होने का जो खतरा है वो इस रेडिएशन के सामने में बहुत बड़ा है। सेकंड है कि क्या CT Scan का जो रेडिएशन है वो एक्सरे की तुलना में बहुत अधिक होता है? जवाब है हाँ कि CT Scan का रेडिएशन एक्सरे की तुलना में अधिक होता है, किंतु ये बातें 30-40 साल पुरानी हैं। जब CT Scan की मशीन नई नई आई थी उसमें रेडिएशंस बहुत ज़्यादा होते थे। आजकल की जो अल्ट्रा मॉडर्न मशीन्स है उसमें रेडिएशन हैजार्ड बहुत बहुत कम है और ये एक्सरे के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा नहीं होता है। कई बार कई मेडिकल फील्ड से ही लोगों ने इस तरह की बातें भी कही कि इससे रेडिएशन ज़्यादा होता है और उसके विरोध में हमारे जो Indian radiological and imaging society है उन लोगों ने एक स्टेटमेंट भी इशू किया था जिसका कॉपी इस वीडियो के दौरान में दिखाया भी जाएगा और उन्होंने बहुत क्लियर बताया कि CT Scan का जो बेनिफिट है वो उसके रेडिएशन के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है और रेडिएशन बहुत मिनिमल है। खास करके आपको ये ध्यान देना चाहिए कि जिस मशीन में आप ये स्कैनिंग करवा रहे हैं वो कितनी न्यू है, कितनी मोडालिटी। इसको समझने का एक सिंपल सा आंकड़ा होता है। CT Scan को हम मापते हैं कि वो कितने स्लाइस होते हैं, यानी कि कितने एक गिवन टाइम में या फॉर एग्जांपल एक सेकंड में कितने स्लाइस वो कर सकते हैं। तो इसलिए CT Scan के आगे लिखा रहता है 16 स्लाइस, 4 स्लाइस, 32 स्लाइस। तो ये स्लाइस का नंबर जितना ज़्यादा होता है कई बार उसका रेडिएशन उतना कम होता है। प्लस उसमें कैसा सॉफ्टवेयर यूज़ किया गया है। तो आजकल के जो ultra modern CT scan machine है उसमें रेडिएशन हैजार्ड बहुत कम होता है।
अगर आप एक साधारण सा उदाहरण लेंगे तो जो मोबाइल हम फ़ोन यूज़ करते हैं उसमें भी रेडिएशन होता है, उससे भी लॉन्ग टर्म में ब्रेन ट्यूमर या दूसरी चीज़ होने का खतरा होता है। इसको लेके भी बहुत सारे पेपर और स्टडीज़ है जो कि आप गूगल में देख सकते हैं। बट फिर भी ये जो लॉन्ग टर्म चीज़ें हैं ये 30 साल 40 साल में आएंगे और इसके बारे में क्लैरिटी नहीं है। लेकिन जो हमारा इमीडिएट बेनिफिट है वो है इस बीमारी से लड़ने के लिए, और उसमें ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है, इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। अब हम बात करते हैं सीटी सीवियरिटी स्कोर की। सीटी सीवियरिटी स्कोर हमारे लंग्स का कोरोना के कारण कितना इन्वॉल्वमेंट हुआ है और इन्वॉल्वमेंट किस तरह का है वो बताता है। तो बहुत सारे लोगों से आपने बात करते हुए सुना होगा कि मेरा सीटी सीवियरिटी स्कोर तीन है, पाँच है, दस है, बारह है। इसका क्या मतलब है कि एक व्यक्ति का सीटी सीवियरिटी स्कोर तीन है या बारह है या पंद्रह है, तो उसको हम कैसे समझें? मैं थोड़ा सा इसको समझाने की कोशिश करता हूँ। जो हमारे लंग्स होते हैं, जो हमारे फेफड़े हैं, वो दो पार्ट में होते हैं, राइट और लेफ्ट। राइट लंग के तीन हिस्से हैं और लेफ्ट लंग के दो हिस्से हैं। इस तरह से हमारे लंग्स में लोब्स होते हैं जो कि लगभग पांच लोब हैं और हर लोब को एक रेडियोलॉजी का सीवियरिटी सिस्टम है, सीवियरिटी स्कोरिंग सिस्टम है, उसमें पाँच पाँच पॉइंट दिया गया है। तो कुल मिलाकर पच्चीस पॉइंट होते हैं। तो अगर किसी पेशेंट के पांचों लोब का पूरा इन्वॉल्वमेंट होता है तब सीटी सीवियरिटी स्कोर मैक्सिमम पच्चीस दिया जा सकता है, और अगर कम है तो अकॉर्डिंगली कम हो जाता है। तो अगर हम मोटे तौर पे बात करेंगे तो अगर किसी का सीटी सीवियरिटी स्कोर पाँच से कम है तो इसका मतलब है कि उसका बीस परसेंट एरिया इन्वॉल्व है। अगर पच्चीस बाय पच्चीस है तो लंग का लगभग सारा एरिया इन्वॉल्व है। अब ये जो बात है सिर्फ इस आधार पर सीटी सीवियरिटी स्कोर का आकलन नहीं किया जा सकता, उसका एनालिसिस नहीं किया जा सकता। तो हम किस आधार पर सीटी स्कोर का एनालिसिस करते हैं? इसमें दो तीन महत्वपूर्ण बातें होती हैं। सबसे पहला बात यह होता है कि ये जो सीटी सीवियरिटी स्कोर हम बात कर रहे हैं ये बीमारी के किस समय में है, यानी कि अगर आप आज कोरोना पॉजिटिव आए हैं और आपका सीटी सीवियरिटी स्कोर हम आज देख रहे हैं या पाँच दिन बाद देख रहे हैं या दस दिन बाद देख रहे हैं। दूसरा है पेशेंट का क्लिनिकल पिक्चर क्या है, उसके सिम्टम क्या है, यानी कि उसका वीकनेस, ब्रीदिंग डिफिकल्टी, बुखार और जो दूसरे सिम्टम होते हैं उसका सिचुएशन क्या है। और तीसरा होता है नेचर ऑफ लीजन। जो सीटी सीवियरिटी स्कोर है वो किस आधार पर बनाया गया। अब मैं इसको थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए एक व्यक्ति अभी कोरोना पॉजिटिव आया है और उसका सीटी सिविरिटी स्कोर है पाँच, और वहीं पे एक और व्यक्ति है जिसको कोरोना पॉजिटिव होके पंद्रह दिन से अधिक हो गए हैं और उसका भी सीटी सिविरिटी स्कोर है पाँच। हालांकि दोनों के नंबर पाँच हैं, लेकिन पहला वाला जो पेशेंट है उसके केस में ये बहुत सीवियर माना जाएगा, क्योंकि मात्र दो से तीन दिन के अंदर में उसके लंग्स का 20 परसेंट एरिया इन्वॉल्व हो गया है और उसका फर्दर इन्वॉल्वमेंट होने का बहुत चांस है और वो पर्सन का सिक होने का काफ़ी चांस है। उसी जगह पे अगर किसी व्यक्ति ने 15 दिन 20 दिन कंप्लीट कर लिए हैं और अब उसका सीटी सिविरिटी स्कोर पाँच है, तो इसका मतलब ये है कि वो बीमारी का साइकिल उसने कंप्लीट कर लिया है और कंप्लीट करने के बाद में अब सिर्फ पाँच यानी कि 20 परसेंट एरिया ही इन्वॉल्व है, 80 परसेंट एरिया ठीक है, तो ये नंबर बहुत अच्छा माना जाएगा और ऐसे व्यक्ति का प्रोग्नोसिस बहुत अच्छा है। अब हम क्लिनिकल पिक्चर की बात करते हैं। कई बार सीटी सिविरिटी स्कोर का नंबर कम होता है, लेकिन पेशेंट को क्लिनिकल सिम्टम बहुत ज़्यादा है, यानी कि उसका सेचुरेशन लो है, उसको बार बार बुखार आ रहा है, ब्रीदिंग डिफिकल्टी हो रही है, बहुत ज़्यादा कमजोरी महसूस हो रही है, तो उस समय भी हम उसके क्लिनिकल पिक्चर को ज़्यादा वेटेज देते हैं और सीटी सिविरिटी स्कोर को नज़रअंदाज करते हुए उसका इलाज हमको पूरी तरीके से, पूरी मुस्तैदी से करना चाहिए और मेडिकल सुपरविजन में अगर ज़रूरत हो तो हॉस्पिटलाइजेशन के साथ होना चाहिए। अब होता है कि जो सीटी सिविरिटी स्कोर है इसको हम नेचर ऑफ लीजन के आधार पे कैसे बताते हैं। तो इसमें अगर हम एकदम लेमैन लैंग्वेज में बोलेंगे तो हम पैचेस और फाइब्रोसिस देखते हैं। हम एक वर्ड यूज़ करते हैं जीजीओ, ग्राउंड ग्लास ओपेसिटीज, यानी कि जो नए लीजन आ रहे हैं, नए पैचेस आ रहे हैं, और जब ये पैच हील हो जाते हैं तब ये फाइब्रोटिक बैंड्स बन जाते हैं। जब रेडियोलॉजिस्ट या CT Scan के जो एनालिस्ट हैं इसको जब नंबरिंग देते हैं तो वो दोनों को सेम नंबर देते हैं, यानी कि नए लीजन का भी अगर एक एरिया इन्वॉल्वमेंट का दो अंक आएगा तो फाइब्रोटिक बैंड का भी दो अंक आएगा। तो कई बार ऐसा होता है कि पेशेंट का सीटी सिविरिटी स्कोर अगर हमने आज किया तो आठ है और पाँच सात दिन के बाद में किया है तो भी आठ है। इन दोनों परिस्थिति में इन दोनों परिस्थिति में नंबर जरूर आठ है, लेकिन नेचर ऑफ लीजन जो है वो चेंज हो चुका है। तो इसलिए अब क्या होता है कि हालांकि दोनों नंबर आठ हैं, लेकिन नेचर ऑफ लीजन के आधार पे हम ये बोल सकते हैं कि पहला वाला जो है इसमें बीमारी बढ़ रहा है और दूसरा वाला बीमारी ठीक हो रहा है।
सबसे कॉमन क्वेश्चन जो पेशेंट हमसे पूछते हैं कि सर जब मैं हॉस्पिटल में एडमिट हुआ था तो मेरा सीटी सिविरिटी स्कोर आठ या दस या बारह था और आज मैं डिस्चार्ज हो रहा हूँ तो मेरा चौदह, पंद्रह, सोलह है और आप मेरे को आज ठीक है बोल रहे हो और जब एडमिट हुआ था तब बीमार है बोल रहे थे। तो इसमें जो कन्फ्यूज़न होता है वो नेचर ऑफ लीजन होता है और डिजीज़ प्रोग्रेशन के कारण से होता है। जैसा मैंने पहले समझाया कि जब आप एडमिट हो रहे थे तो उस समय आपका जो लंग इन्वॉल्वमेंट था उसमें न्यू पैचेस फॉर्मेशन थे, आपका क्लिनिकल पिक्चर जो था वो ख़राब था, आपको कई तरह के सिम्टम थे और ये बढ़ रहा था। अब वो एक मैक्सिमम पीक पे पहुंच गया है और जब आप डिस्चार्ज हो रहे हो तो ये जो सीटी सिविरिटी स्कोर है ये हीलिंग लीजन्स के कारण से, स्कारिंग के कारण से है, फाइब्रोसिस के कारण से। ये स्कारिंग, ये फाइब्रोसिस और ये जो हीलिंग लीजन है इनको पूरी तरह से ठीक होने में कभी-कभी तीन से छः महीना भी लग सकता है। यानी कि आपके डिस्चार्ज होने के काफ़ी समय के बाद भी आपका जो सीटी स्कोर है इसका नंबर हायर साइड में रह सकता है। इसके लिए फिर आपको एंटीफाइब्रोटिक थेरेपी और दूसरे ट्रीटमेंट मोडालिटीज़ की ज़रूरत होती है जो आपको treating doctor time to time guide करते हैं। तो इसलिए कभी इस चीज़ से मत घबराइए कि मेरा जो सीटी सिविरिटी स्कोर नंबर ये था और डिस्चार्ज के टाइम में ये है, वो बदलाव आता है, वो स्वाभाविक है। और वो जो लंग्स का नेचुरल हिस्ट्री है जिसमें लंग्स जो हील हो रहा है, जो लंग्स ठीक हो रहा है, ये उसका है। तो इसीलिए जब हम CT Scan करते हैं तो हम सिर्फ नंबर ही नहीं देखते, हम ये देखते हैं कि जो उसके लीजन्स है वो किस प्रकार के हैं, उसमें न्यू पैचेस हैं कि उसमें फाइब्रोटिक बैंड्स हैं कि उसमें कोई दूसरी चीज़ें हैं। और इन सब का प्लस क्लिनिकल पिक्चर और दूसरी चीज़ों का एनालिसिस करके ही कोई डॉक्टर इस नतीजे पे पहुंच पाता है कि सीटी सिविरिटी स्कोर को हम किस तरीके से इंटरप्रेट करें। तो इसलिए मेरा यहाँ पे ये सबसे आग्रह रहेगा कि आप सीटी सिविरिटी स्कोर को एक नंबर के तौर पे ना देखें, उसका पूरा पिक्चर देखने का प्रयत्न करें और जो भी आप जिन डॉक्टर के पास में भी ट्रीटमेंट ले रहे हैं या जिनसे आप सलाह ले रहे हैं उनकी बातों को समझने का प्रयास करें। और डिस्चार्ज के टाइम पे जो सीटी सिविरिटी स्कोर का नंबर बढ़ भी जाता है उससे भी ना घबराएं। हाँ, ये एक ज़रूर बात होती है कि अगर डिस्चार्ज के टाइम पे आपका सीटी सिविरिटी स्कोर का नंबर अधिक है तो इसका मतलब है कि आपको ठीक होने में भी काफ़ी लंबा समय लगेगा। अब होता है कि सीटी सिविरिटी स्कोर के आधार पे हम माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर कैसे बोलते हैं। तो एक मोटे तौर पे इसके बारे में कोई बहुत स्ट्रिक्ट रूल नहीं है। अगर किसी का सीटी सिविरिटी स्कोर पाँच तक है तो उसको हम माइल्ड बोलते हैं, पाँच से बारह को मॉडरेट बोलते हैं और बारह से अधिक को हम सीवियर बोलते हैं। लेकिन जैसा मैंने पहले बताया, ये आपके डिजीज़ के स्टेज के ऊपर डिपेंड करता है।
अगर किसी व्यक्ति का सीटी सीवियरिटी स्कोर पाँच उसके डिजीज़ के एकदम स्टार्टिंग में है, यानी कि दूसरे तीसरे दिन में होता है, तो वो ज़्यादा सिग्निफिकेंट होता है। यहीं पे अगर ये सीटी सीवियरिटी स्कोर पाँच के जगह पर बारह होता है तो ये मॉडरेट नहीं बोलेंगे, ये एक्सट्रीमली सीवियर है। तो हमको डिसीज़ के स्टेज के हिसाब से देखना होता है और कोरोना मैनेजमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है early diagnosis and early treatment. अगर हम जल्दी से डायग्नोज कर पाते हैं और सही तरीके से कोरोना का इलाज किया जाता है तो पेशेंट का हॉस्पिटलाइजेशन, पेशेंट का मोर्टेलिटी और पूरे हेल्थ केयर सिस्टम पे ये जो बर्डन क्रिएट होता है इसको हम कम कर पाते हैं। तो इसलिए सीटी सीवियरिटी स्कोर को इस तरीके से हमको देखना चाहिए। अब अगर हम आ, सारी बातों को समराइज़ करेंगे तो हमको ये समझना चाहिए कि आरटीपीसीआर, एंटीजन टेस्टिंग और सीटी सीवियरिटी स्कोर, ये तीनों टेस्टिंग एक दूसरे के पूरक है। पहले दो से हमको ये पता चल पाता है कि आपको कोरोना है कि नहीं है। CT Scan से हमको ये पता चलता है कि यदि आपको कोरोना है तो उसका हम सिवियरिटी कितना माने, आपके लंग्स का इन्वॉल्वमेंट कितना है, नेचर ऑफ लीजन क्या है, किस मॉडलिटी का ट्रीटमेंट हम यूज़ करेंगे तो सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होगा, आपको हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत है या नहीं है, और अगर आप हॉस्पिटलाइज हो रहे हैं तो रिस्क कितना ज़्यादा है। बट हर समय किसी भी चीज़ का इंटरप्रिटेशन अगर एक्सपर्ट करे तो ही बढ़िया होता है। इस पूरे प्रकरण में हम जो हमारे रेडियोलॉजिस्ट हैं उनको धन्यवाद देना चाहते हैं, जो पिछले इतने समय से हमारे हॉस्पिटल में और दुनिया के बहुत सारे मेडिकल सेंटर में लगातार काम कर रहे हैं और CT Scan कर रहे हैं, पेशेंट को रिपोर्ट्स दे रहे हैं, उनके डायग्नोसिस में क्लिनिशियंस को हेल्प कर रहे हैं और ये सारा चीज़ करते समय उनको कभी भी क्रेडिट नहीं मिलता है, वो सामने पिक्चर में नहीं आते हैं। मैं इस वीडियो के माध्यम से हमारे दुनिया भर के सभी रेडियोलॉजिस्ट को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ और उनको अप्रिशिएट करता हूँ जो एफर्ट वो इस कोरोना महामारी के समय में पूरी दुनिया के लिए, पूरे पेशेंट मैनेजमेंट के लिए, सभी डॉक्टर्स के लिए, सभी क्लिनिशियन के लिए ले रहे हैं। और मैं उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आप लोगों को ये समझ में आया होगा कि जो डिफरेंट ट्रीटमेंट डायग्नोस्टिक मोडालिटी हम यूज़ करते हैं, खास करके CT Scan, वो कितना यूज़फुल है और उसकी मदद से हमको डिफरेंट स्टेजिंग में और ट्रीटमेंट को चूज़ करने में काफ़ी हेल्प मिलता है। धन्यवाद।